चंदा मामा कहानी, Gajalakshmi-Gunja. रंगनाथ भूस्वामी था, साथ ही वह शहर में कुछ व्यापार चलाता था। उसके बारे में लोग कहा करते हैं कि वह घर के नौकरों की अच्छी देखभाल करता थे और उन्हें ठोस वेतन भी देता है। लोग उसके यहाँ नौकरी करने के लिए पर्याप्त उत्साह दिखाते थे। प्रमोद रंगनाथ के यहाँ नौकरी करता था। उसे अपने भाई की सहायता करने दूर देश जाने की नौबत आई। रंगनाथ की दृष्टि में प्रमोद के बाद उतना ही दक्ष है चंद्र, इसीलिए वह चाहता था कि यह नौकरी उसे दी जाए। परंतु यह कहते हुए उसकी पत्नी ने उसे रोका, देखिए, मेरे भाई शिव को यह काम सौंप दीजिए और निश्चिंत हो जाइए। वह उससे भी अधिक योग्य व्यक्ति को नौकरी पर लगाएगा। खबर पाते ही रंगनाथ का साला शिव वहां पहुंच गया और रंगनाथ से कहने लगा, मेरा परिचित हरि आपके प्रमोद से भी कई गुना अधिक निपुण है। उसका काम करने का तरीका ही अनोखा है, सब प्रकार से समर्थ है। रंगनाथ ने फौरन कहा, किसी भी निर्णय को लेने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। उनकी जानकारी के बिना ही मैं नौकरी की तरह तरह से परीक्षा लेता हूँ। कुछ लोग सफल हो पाते हैं कुछ ही कामों में, परंतु प्रमोद हर काम में सफल होता है, इसीलिए उसे मैं बहुत चाहता हूँ। उस पर मेरा विशेष प्रेम है। फिर उसने प्रमोद से संबंधित चंद विशेषताएं बताई। प्रमोद शहर में रंगनाथ के कपड़ों की दुकान में काम करता था। प्रमोद की कार्यदक्षता के कारण रंगनाथ अधिकाधिक लाभ कमाता था। रंगनाथ को मालूम हुआ कि बहुत से व्यापारी अधिक वेतन देने का लोभ देकर उसे लुभाने की कोशिश कर रहे हैं, पर प्रमोद ने उनके प्रस्ताव को साफ-साफ ठुकरा दिया। रंगनाथ जानना चाहता था कि इसमें सच और झूठ क्या है, इसीलिए असलियत जानने के लिए उसने विश्वासपात्र बापट को यह जिम्मेदारी सौंपी। बापट प्रमोद से मिला और बोला, रंगनाथ तुम्हें हर मास हजार रुपये दे रहा है, मैं दो हजार रुपये दूंगा। मैं कपड़ों की एक नई दुकान खोलने जा रहा हूँ, क्या उसमें काम करोगे? प्रमोद ने ना के भाव में सिर हिलाते हुए कहा, महाशय, ऐसे भी लोग हैं जो तीन हजार रुपये देने का वादा कर रहे हैं, लेकिन मैंने उन्हें भी अस्वीकार कर दिया। बापट ने उस पर दया दिखाते हुए कहा, अपनी शक्ति से अधिक दान धर्म करना नहीं चाहिए। मैं तुम्हें चार हजार रुपये दूंगा। उस रंगनाथ के साथ ही रहेगे तो तुम जिंदगी में तरक्की नहीं कर सकते, जहां हो वहीं रहोगे। प्रमोद इस पर हंस पड़ा और बोला, महाशय, जो दूरदृष्टि रखता है उसके लिए वेतन से बढ़कर उसका मालिक है। उनके व्यापार को बर्बाद करने के लिए ही कुछ लोग मुझे अधिक वेतन देने का लोभ दे रहे हैं। जब उनका यह ध्येय पूरा हो जाएगा तब मुझे अपना रास्ता नापने के लिए कहेंगे। मुझे पूरा विश्वास है कि रंगनाथ जी मेरी आवश्यकता पर मेरी मदद करेंगे। बापट ने रंगनाथ को पूरा विषय बताया। वह बेहद खुश हुआ। इसके दूसरे ही दिन प्रमोद की छोटी बहन की शादी का रिश्ता तय हुआ। शादी होने में हालांकि और तीन महीने बाकी थे, पर दुल्हे वालों ने फौरन हजार रुपये की मांग पेश की। प्रमोद के पास धन तो था नहीं, इसीलिए उसने रंगनाथ से सहायता मांगी। रंगनाथ की इच्छा थी कि प्रमोद की पुनः परीक्षा ली जाए। दुख प्रकट करते हुए उसने कहा, एक महीने तक किसी को भी कर्ज ना देने का निर्णय लिया। यह कहकर उसने उसे दो हजार रुपये देते हुए कहा, मैंने यह धन एक विशेष काम के लिए छिपा रखा है। यह रहस्य भरा काम है। दो महीनों तक इसे अपने पास महफूज रखो। इसमें से पैसा भी खर्च करने की गलती मत करना। उसने उसे सावधान किया। प्रमोद मौन ही रहा और धन राशि लेकर जब घर लौटने लगा तब बापट रास्ते में उससे फिर मिला। मैंने सुना कि तुम्हें धन की सख्त जरूरत है। यह भी मालूम हुआ कि रंगनाथ तुम्हारी सहायता करने का तैयार नहीं है। अब भी सही अपने को संभालो और मेरे यहाँ नौकरी पर लग जाओ। प्रमोद ने उसे नख से सिख तक देखा और कहा, मैं समय समय पर अलग अलग बात करने का आदी नहीं हूँ। एक बार जो बताता हूँ उसी पर डटा रहता हूँ। मेरी दृष्टि में रंगनाथ ही अच्छे मालिक हैं। शिव ने रंगनाथ की बातें सुनने के बाद कहा, यदि प्रमोद व्यापार में इतना दक्ष है तो आपकी और बापट की परीक्षाओं के मर्म को समझने की शक्ति क्या उनमें नहीं है? मैं तो समझता हूं कि आपने उसे अच्छा प्रतिफल दिया होगा। उसने आपकी कमजोरी का ठोस फायदा उठाया होगा।
इस पर रंगनाथ ने हंसते हुए कहा, अब प्रमोद की बात छोड़ो। जिस व्यक्ति को तुम प्रमोद के स्थान पर रखना चाहते हो उसकी तुमने क्या-क्या परीक्षाएं ली? शिव ने परंतु कहा, अलग परीक्षाओं की कोई जरूरत नहीं है। मेरी पत्नी हर एक के घर जाती है और तहकीकात करती है। यह उसकी आदत है। किसी भी घर में जाकर पूछो, सब औरतें यही कहा करती है कि मेरी पति छोटी सी बात पर भी नाराज हो उठता है और वह किसी ना किसी प्रकार उसे संभाल लेती है। परंतु हरि की पत्नी ही एकमात्र स्त्री है जो पति की भरपूर प्रशंसा करती है। हरि अच्छा व्यक्ति है, यही एक लाजवाब सबूत है। रंगनाथ को साले का जवाब सही नहीं लगा, पर उसकी पत्नी ने अपने भाई का समर्थन करते हुए कहा, उसकी बात का आप विश्वास नहीं करते हो तो आप इससे बड़ी परीक्षा ले लीजिए। रंगनाथ ने इस विषय में प्रमोद की सलाह मांगी। उसने थोड़ी देर तक सोच विचार करने के बाद कहा, हरि जब अपने घर में नहीं होगा तब हम उसके घर जाएंगे। हरि के बारे में उसकी पत्नी से आवश्यक जानकारी प्राप्त करेंगे। फिर वे दोनों हरि के घर गए। प्रमोद ने उससे कहा, मैं रंगनाथ के कपड़ों की दुकान में लंबे अरसे से काम करता आ रहा हूँ। चूंकि मुझे बाई की सहायता के लिए जाना है, इसीलिए मुझे यह नौकरी छोड़नी पड़ रही है। रंगनाथ जी चाहते हैं कि मेरी जगह पर आपके निकट रिश्तेदार चंद्र की नियुक्ति हो। उसके बारे में आप जो जानती हैं उसे सुनने हम यहाँ आए हैं। गजलक्ष्मी ने अपना गला साफ करते हुए कहा, उस चंद्र के बारे में क्या कहूँ, वह शराबी है, भ्रष्टाचारी है और झूठा है। आजकल वह मेरे पति से बात भी नहीं करता। बिना सकपकाए उसने कह डाला। बहुत खुश हुए, हमारे लिए बहुत ही उपयोगी जानकारी आपने दी, प्रमोद ने कहा और फिर दोनों वहां से चल पड़े। रास्ते में प्रमोद ने रंगनाथ से कहा, कहावत है कि गुंजा अपना कालापन नहीं जानती। मेरी दृष्टि में गजलक्ष्मी का पति शराबी और भ्रष्टाचारी है। चूंकि हम चंद्र के बारे में जानते हैं, इसीलिए यह साफ हो गया कि गजलक्ष्मी की कई बातों से सच्चाई नहीं है। पर तुम कैसे कह सकते हो कि हरि इन दुर्व्यसनों का शिकार है? रंगनाथ ने पूछा।
मालिक, राजा पांडु ने जब अपने पुत्र धर्मराज से पूछा कि जिन जिन लोगों को वह जानता है उनमें से कौन अच्छे और कौन बुरे हैं, तो तुरंत उन्होंने कहा कि सबके सब अच्छे हैं और कोई भी बुरा नहीं है। जब दुर्योधन से यही प्रश्न पूछा गया तो उसने कहा कि मुझे तो किसी में भी अच्छाई दिखाई नहीं देती। आपने यह कहानी जरूर सुनी ही होगी। प्रमोद ने कहा। रंगनाथ ने फौरन प्रमोद के हाथ पकड़ लिए और कहा, तुम्हारे विषय में मुझे एक संदेह है। इतने अक्लमंद हो पर क्यों स्वयं व्यापार नहीं करते? मेरे यहाँ नौकरी क्यों करते रहे? प्रमोद ने कहा, सब भूमि एक समान है, पर फलों के पेड़ फल देते हैं, फूलों के पेड़ फूल। इसी प्रकार किसी की अक्लमंदी व्यापार में काम आती है, तो मेरी अक्लमंदी सही मालिक को चुनने में। रंगनाथ ने प्रमोद के विवेक की प्रशंसा की और एक हफ्ते के अंदर ही चंद्र को अपने कपड़ों की दुकान में नियुक्त किया। कहानी समाप्त।